आने वाले सप्ताह में मंगल ग्रह के लिए पहला अरब अंतरिक्ष अभियान शुरू होगा। अगले सप्ताह ईंधन भरने का काम शुरू किया जाएगा। ये मंगल ग्रह तक पहुंचने में 49.3 करोड़ किलोमीटर की दूरी तय करेगा और इसके लिए सात सप्ताह का समय लेगा। फिर ये मंगल की कक्षा की परिक्रमा करेगा। इसके बाद ये मंगल ग्रह के पर्यावरण और वातावरण के आंकड़े पृथ्वी पर भेजना शुरू करेगा। इस अभियान में ये मंगल ग्रह की कक्षा में मंगल वर्ष के आंकड़े इकट्ठा करेगा, जो छह सौ सतासी दिनों का होता है। मंगल की कक्षा की एक परिक्रमा में इसे 55 घंटों का समय लगेगा। सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस कार्यक्रम के निदेशक सारा अल अमीरी ने कहा कि ये परियोजना युवा अरब वैज्ञानिकों को जो स्पेस इंजीनियरिंग में अपना भविष्य बनाना चाहते हैं, उनको प्रोत्साहित करना चाहिए। japan से रॉकेट किया जाएगा लॉन्च। नामेद अमल आशा नामक ये उपग्रह japan के तानेगाशिमा से 14 जुलाई को लॉन्च किया जाएगा। जापानी रॉकेट इसको लेकर जाएगा। इसे मंगल के वातावरण के आकलन करने के लिए तीन प्रकार के सेंसर हैं, जिसमें ग्रह की धूल और ओजोन को मापने के लिए हाई रिजोल्यूशन मल्टीबैंड कैमरा है। दूसरा इसमें इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोमीटर है, जिसे एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी ने तैयार किया है। ये ऊपरी और निचले दोनों वातावरण को नापेगा। इसमें तीसरा सेंसर एक अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोमीटर है, जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का स्तर नापेगा। अल अमीरी ने कहा कि पानी के लिए जरूरी इन दोनों तत्वों पर शोध केंद्रित रहेगा। ब्रिटेन के साइंस म्यूजियम ग्रुप के निदेशक सर इयान ब्लैचफोर्ड कहते हैं कि बहुत सारे अंतरिक्ष अभियानों का ध्यान भूविज्ञान पर केंद्रित रहा है, लेकिन ये मंगल ग्रह की जलवायु की व्यापक और पूरी तस्वीर पेश करेगा। अरब जगत का पहला अंतरिक्ष यात्री कौन था? अंतरिक्ष अभियानों में UAE का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। उसने पृथ्वी की कक्षा में रॉकेट भेजा है और उसका एक अंतरिक्ष यात्री अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन में जा चुका है। अंतरिक्ष में जाने वाले पहले अरब अंतरिक्ष यात्री सऊदी अरब के प्रिंस सुल्तान बिन सलमान अल सऊद थे, जो उन्नीस में अमेरिका के अंतरिक्ष यान में थे। लेकिन इस समय ये बिल्कुल अलग है। मंगल ग्रह जाने वाला अंतरिक्ष यान UAE में बना है और उसे japan भेजा गया है, जहां पर सभी इंजीनियरों को कोरोना वायरस महामारी के कारण क्वारंटीन में जाना पड़ा था। इसकी वजह से इस अभियान में देरी हुई। क्यों अलग है ये मिशन? ब्रिटेन की ओपन यूनिवर्सिटी में ग्रह और अंतरिक्ष विज्ञान की प्रोफेसर मोनिका ग्रेडी को विश्वास है कि मंगल अभियान इस उद्योग में बड़ी तब्दीली लाएगा, क्योंकि इससे पहले दुनिया की बड़ी ताकतों का दखल था। वो कहती हैं कि मंगल को खंगालने को लेकर ये असली कदम है, क्योंकि ये दिखाता है कि यूरोपीय स्पेस एजेंसी और nasa को छोड़कर भी बाकी देश वहां पर जा सकते हैं। अब हम उम्मीद कर सकते हैं कि वो वहां जाएगा।
मंगल पर अभियानों के फेल होने का लंबा इतिहास है। UAE में इस अभियान पर काम कर रहे लोगों ने दुनिया को याद दिलाया है कि आठ सदी पहले अरब आविष्कारक और बुद्धिजीवी वैज्ञानिकों की खोज के मामलों में सही थे। UAE के सात अमीरातों में से एक दुबई के शासक ने मंगलवार को कहा कि वो इस महत्वाकांक्षी परियोजना को लेकर आशावादी हैं, जो सांस्कृतिक गौरव की भावना को फिर से जगाएगा और देश में विविधता लाते हुए उसकी तेल पर निर्भरता को दूर करेगा। ऐसी उम्मीद है कि लाल ग्रह पर UAE का अंतरिक्ष यान तब पहुंचेगा जब वो अपने गठन के 50 साल का जश्न मनाएगा। 1971 में इसका गठन किया गया था और ये अगले साल मंगल तक पहुंच सकता है। कोई भी देश इस महत्वाकांक्षा में कमी का आरोप लगा रहा है, क्योंकि UAE का मानना है कि वो 2117 तक मंगल पर मानव बस्ती बसाएगा। आपको क्या लगता है कि UAE में अपनी महत्वाकांक्षा पर खरा उतरेगा? आपकी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।